Shree Shivay नमस्तुभ्यम। गुरुजी कहते हैं जब जीवन में बहुत अधिक आप दुख, दरिद्रता और बहुत अधिक परेशानियों से घिर गए हों तो आप सभी को अपनी मनोकामना का धागा जरूर से किसी भी शुक्रवार, किसी भी पूर्णिमा, किसी भी गुरुवार के दिन जरूर से इस जगह पर बांध देना चाहिए। रोग, कर्ज, संकट, पीड़ा से मुक्ति मिल जाएगी। तो आप सभी को आवश्यक रूप से यह दिव्य प्रयोग कर लेना चाहिए। इससे श्री हरि विष्णु की असीम कृपा, माता रानी महालक्ष्मी की असीम कृपा घर परिवार पर होती है और गुरु ग्रह मजबूत होता है। ऐसी मान्यता है, गुरु ग्रह मजबूत होता है, ज्योतिष में वर्णित है, तो स्वयं ही वैवाहिक अड़चन दूर होती है, घर में पुत्र रत्न की प्राप्ति होती है, पति पत्नी का प्रगाढ़ प्रेम होता है और घर में राजसी ठाट बाट स्वयं ही प्राप्त हो जाते हैं। आपने देखा होगा कई घरों में बहुत अधिक अच्छी बरकत होती है, वही दूसरे घरों में कमाने वाले चार हैं गुरुजी कहते हैं, परंतु हाय तौबा मची रहती है, पैसा गलत जगह खर्च होता है। ऐसे में यह उपाय एक तरह से चमत्कार करेगा। तो इस उपाय को आपको कभी भी, जैसे मैंने तिथि बताई, गुरुवार, शुक्रवार, पूर्णिमा, आपको कर लेनी है। तो ध्यान से सुनिए कैसे करना है। आप सभी को इसके लिए लेना है एक कच्चा सूत। कच्चे सूत को आपको पीला कर लेना है। देखिए पीले रंग का गहरा संबंध है माता लक्ष्मी, श्री हरि विष्णु और गुरु ग्रह से। तो आपके पास अगर पीला धागा है तो वह आपको पूजा की थाली में रख लेना है, नहीं तो कोई सा भी आप कच्चा सूत ले सकते हैं, उसे आप हल्दी में रंग लीजिए। ठीक है, हल्दी में ही रख रंगना है इसे, या केसर में आप रंग सकते हैं। कुल मिलाकर इसे पीला कर लेना है, अपनी पूजा की थाली में इसे रख लेना है। इसके साथ ही आपको लेना है एक पीला फूल। पीला फूल आप गुरुजी ने कहा है कनेर का फूल लेना है। आप जानते होंगे पीले रंग का कनेर का फूल बड़ी आसानी से प्राप्त हो जाता है। कनेर का फूल ना मिल पाए तो आप पीला गुड़हल या कोई सा भी ले सकते हैं, परंतु गुरुजी ने जो प्राथमिकता दी है, सबसे पहले कहा है, वह है कनेर का फूल। कनेर का फूल के उपाय कई गुरुजी के हैं, जिनमें सर्वश्रेष्ठ उपाय यह है, और आप सभी को न मिल पाने की अवस्था में आप अन्य फूल ले सकते हैं। अब आप सभी को यह उपाय हरिहर का स्मरण करना है। हरि अर्थात मेरे श्री हरि विष्णु, हर अर्थात मेरे महादेव। हरिहर का स्मरण करते हुए आपको एक जल का लोटा अपने घर के मटके में से भरकर पूजा की थाली में रख लेना है और उसमें आपको एक चुटकी हल्दी डाल देनी है। ठीक है जी, हल्दी आपने डाल दी और डाल देना है एक गुड़ का टुकड़ा, और साथ के साथ आप सभी को विशेष तौर पर एक गोल बत्ती का घी का दीपक ले लेना है पूजा की थाली में। तत्पश्चात अपनी मार्चिस और अपनी सभी चीज़ें लेकर आप सभी को चले जाना है महादेव के सुंदर हरिहर का स्मरण करते हुए, या तो केले वृक्ष के पास या आप सभी को आवश्यक रूप से तुलसी माता के समक्ष। और उस जल के लोटे के साथ साथ आपको एक छोटी सी कटोरी में अलग से हल्दी भी ले जानी है, इस बात का आप सभी ध्यान रखें। अब ध्यान से सुनिए उपाय कैसे करना है। हमेशा आपको पूर्व या उत्तर दिशा की ओर मुख कर लेना है। इस उपाय को करते हुए सबसे पहले जल के लोटे में आपने जो गुड़ का टुकड़ा और एक चुटकी हल्दी डाल रखी है, हरिहर का ध्यान करते हुए और अपनी मनोकामना कहते हुए आपको दो वृक्षों में से किसी भी एक वृक्ष की जड़ में समर्पित कर देना है कि मेरे घर में धन लक्ष्मी का जो अभाव है, परिवार में पुत्र प्राप्ति नहीं है, रोग कर्ज बढ़ रहे हैं, विवाह की अड़चन है, पति पत्नी में प्रेम प्रेम नहीं है, व्यापार नहीं बढ़ रहा है, जो भी प्रार्थना है वह कहते हुए आपको समर्पित कर देना है। उसके बाद आप सभी ने विशेष तौर पर जो आपने धागा लिया है ना, पीले रंग का धागा, उसमें वहीं पर बैठकर आप सभी को सात गांठ लगा देनी है। कितनी गांठ लगानी है? सात गांठ। पीला धागा जो किया है, साथ ही उसमें अपनी मनोकामना भी बोलनी है, इस बात का ध्यान रखें। सात गांठ लगानी है और पीले धागे में मनोकामना भी आपको बोल देनी है। अब आप सभी को यह पीला धागा विशेष तौर पर समर्पित कर देना है। तुलसी या जो है विशेष तौर पर केले वृक्ष की जड़ में आपको बांध देना है, इस बात का ध्यान रखना है। अब जो पीला फूल आप लेकर गए हैं, अपनी मनोकामना कहकर दोनों वृक्षों में से किसी भी एक पेड़ के नीचे समर्पित करना है। साथ के साथ आप सभी को एक गोल बत्ती का घी का दीपक लगाना है, उसके अंदर भी एक चुटकी हल्दी डालनी है। हरिहर का ध्यान स्मरण करते हुए आप एक चुटकी हल्दी डाला हुआ जो गोल बत्ती का घी का दीपक है, उससे केले वृक्ष की आप आरती उतार लीजिए। गुरुजी कहते हैं किसी भी शुभ तिथि में अगर पीला फूल केले वृक्ष की जड़ में चढ़ाया जाए या तुलसी में चढ़ाया जाए और सात गांठ लगाकर एक पीला धागा बांध दिया जाए और जो विशेष तौर पर जल का लोटा है उसमें गुड़ का टुकड़ा और हल्दी डालकर हरिहर का ध्यान करते हुए केले या तुलसी माँ की जड़ में समर्पित किया जाए तो भाग्य की रेखाएं प्रबल हो जाती हैं, रोग कष्ट संकट पीड़ा से मुक्ति मिल जाती है। तो करके देखिएगा, अपने आप में चमत्कारी और दुर्लभ दिन बन रहे हैं। इन तिथियों में किया गया कोई भी उपाय आपके भाग्य की रेखाएं प्रबल करेगा, रोग कष्ट संकट पीड़ा का नाश करेगा। तो करके देखिएगा पीले धागे का यह उपाय आपके जीवन में रोग कष्ट संकट पीड़ा दुख दरिद्रता जो आपको हर तरफ से परेशान कर रही है उसका निदान होगा और खुशियां बनी रहेंगी। तो हमने बात कर ली प्रथम उपाय की, बढ़ते हैं दूसरे सरल से उपाय की तरफ। गुरुजी कहते हैं शहद, जिसे शास्त्रों में मधु कहा गया है, अगर उसे शिवलिंग पर चढ़ाया जाए तो धन की परेशानी दूर होती है और जीवन में मिठास होती है, खुशियां आती हैं, संकट कटते हैं। तो वही शहद आपको लेना है और एक छोटी सी कटोरी में उसे रख लेना है और आपको काशी विश्वनाथ भगवान का नाम लेना है इस उपाय को करने के लिए। और साथ के साथ आप सभी को अपने साथ लेकर जाना है महादेव के मंदिर में। आप जानते होंगे जीवन में अगर दुख दरिद्रता पड़ रही हो, किसी ना किसी स्वरूप में आप दुख पा रहे हो, तो आप सभी को जैसे कि अब इस इसके बाद जो है कल शुक्रवार के दिन, आज गुरुवार के बाद पूर्णिमा आ रही है, तो यह तिथि चमत्कारी है, तो इस तिथि का लाभ उठाए। गुरुवार के दिन भी कर सकते हैं, शुक्रवार के दिन पूर्णिमा है तो उस दिन भी किया जा सकता है। तो आप सभी को एक कटोरी में थोड़ा सा ले लेना है शहद। शहद साफ स्वच्छ शुद्ध हो तो अत्यधिक शुभ इसे माना जाता है। साथ के साथ आप सभी को एक जल का लोटा लेना है। जल के लोटे में आप सभी संभव हो तो विशेष तौर पर थोड़ा सा शहद जरूर से मिला लीजिएगा कटोरी के अलावा भी। तो आप सभी को शहद मिला हुआ जल लेकर और एक कटोरी में जो आप शहद लेकर गए हैं वह आपको लेकर चले जाना है महादेव के मंदिर में। काशी विश्वनाथ भगवान का नाम लेना है। महादेव के मंदिर में नहीं जा सकते तो घर पर भी कर सकते हैं। तो जल का लोटा आपको चढ़ा देना है शिवलिंग पर, शहद मिश्रित जो जल है, ठीक है।
अब आप सभी को सात बिंदियाँ बनानी है शहद की। किस स्थान पर, ध्यान से सुनिए। माता अशोक सुंदरी का जो स्थान होता है शिवलिंग में, नीचे से ऊपर की ओर आपको शिवलिंग पर सात बिंदियाँ शहद की लगा देनी है। प्रार्थना मन ही मन यही करनी है कि हे माता अशोक सुंदरी, हे शिव गौरी, हे शिव शक्ति, मेरे परिवार में धन संपदा हो, परिवार में रोग बढ़ रहे हैं उनका निदान हो और कष्ट सदा सर्वदा के लिए खत्म हो। तो यह प्रार्थना करते हुए आपको सात बिंदी माता अशोक सुंदरी के स्थान से शुरू करना है और ऊपर की ओर आपको लगा देनी है और साधारण सरल तरीके से शहद मिश्रित जल भी समर्पित कर देना है। यह उपाय नहीं, एक तरफ से चमत्कार है जो कि रोग, कष्ट, संकट, पीड़ा का निदान कर देता है और खुशियां परिवार में बनाए रखता है। तो चाहे तो प्रथम वाला उपाय करें, चाहे तो दूसरा उपाय करें, निश्चित ही आपके परिवार में आपको बहुत सारा सुख इनसे मिलेगा, कष्ट, संकट, पीड़ा का भी निदान स्वतः ही हो जाएगा। तो इस तरह से जन-, जानकारी थी। वीडियो उपयोगी है तो कृपया आपसे अनुरोध है, आपके कोई राय है, सजेशन है या कमेंट्स के द्वारा आप कुछ पूछना चाहते हैं उपाय या वीडियो से संबंधित तो ज़रूर पूछ लीजिए। आप सभी जानते होंगे इन दिनों गर्मी चरम सीमा पर है, ज़्यादा से ज़्यादा जल का दान करें, महादेव और श्री हरि विष्णु की विशेष पूजा अर्चना करें, उनको आवश्यक रूप से पीली वस्तुओं का भोग लगाएं, पीले रंग की चीज़ों का दान करें। बहुत शुभ और श्रेष्ठ इसे जाना जाता है। हर हर महादेव, जय शिव शंभु, राधे राधे, जय श्री कृष्ण।